हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब। तो बेटा आज जो अपना टॉपिक है that is the radicular cyst. ठीक है, अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा है, देखो अभी तक जो हमने पढ़ा है कि भाई Cyst क्या होता है। Cyst एक हॉलो कैविटी होता है जिसमें कि फ्लूइड भरा हो सकता है, सेमी फ्लूइड और गैसियस कंटेंट, जिसमें कि कोई भी पस नहीं हो। It may be lined by epithelium, it may not be lined by epithelium. और वाइवा के लिए इंपॉर्टेंट है, क्रैमर ने इसका डेफिनेशन दिया था 1974 में। Cyst और एब्सेस के बीच में डिफरेंस पढ़ा, तीन पार्ट जो Cyst के होते हैं हमने वो पढ़ लिया। उसके बाद वाइवा में क्या क्या पूछा जाता है हमने ये पढ़ा। उसके बाद Cyst का क्लासिफिकेशन एक ब्रॉड वे में हमने डिस्कस कर लिया। ठीक है, अब आपको मैं बता रहा हूँ that is the radicular cyst के बारे में। अपन अभी इसके बारे में पढ़ने वाले हैं, Radicular cyst. ठीक है, जो कि एक inflammatory Cyst होता है। ठीक है, non odontogenic in origin. Okay, it is a inflammatory cyst. और अब अपन इसी की स्टडी करेंगे, तो शुरू करते हैं। That is the radicular cyst. देखो नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी का भी नाम जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सॉरी, अब अपन डिस्कस कर रहे हैं रेडिकुलर में, तो मैंने गलती से बोल दिया था नॉन ओडोंटोजेनिक, ओडोंटोजेनिक होता है, सॉरी ओडोंटोजेनिक इन ओरिजिन होता है। तो Radicular cyst सबसे पहले क्या होता है, it is a odontogenic, odontogenic inflammatory cyst. नाम क्लियर है, एक ओडोंटोजेनिक Cyst है, it is inflammatory cyst and it is epithelial cyst also. Odontogenic भी है, इन्फ्लामेटरी भी है और एपिथेलियम से लाइंड भी है। हाँ या तो इसके बारे में इसका दूसरा नाम क्या क्या होता है, इसको हम बोल देते हैं पेरी अपाइकल Cyst. ठीक है, पेरी अपाइकल Cyst या फिर अपाइकल periodontal Cyst, या फिर हम इसको बोलते हैं that is the root end cyst. ये सब क्यों बोला गया है, एक्चुअली क्या होता है, ठीक है, ये है किसी दांत का रूट, तो ये क्या होता है, रूट के एंड पे, एपेक्स ऑफ the root पे ये अफेक्ट करता है। ठीक है, तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं that is the root end cyst. मतलब मैं आपको बोलूं कि किसी दांत का अगर ये रूट है तो ये क्या करेगा, इस एरिया को अफेक्ट कर देगा और यहाँ पे क्या होगा कि पस का फॉर्मेशन कर देगा, मतलब सॉरी फ्लूइड का फॉर्मेशन कर देगा इस एरिया में, पस नहीं होगा। इससे अगर पस बन गया तो, तो भाई एब्सेस बन जाएगा। तो यहाँ पे अभी पस नहीं बना, बस एक फ्लूइड फिल्ड कैविटी बनाया है इसने। ठीक है, और ये रूट के एंड के साथ एसोसिएटेड होता है। ठीक है, it is one of the most common, it is one of the most common odontogenic Cyst, ठीक है। रीजन, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका क्यों ये होता है, इटियोलॉजी क्या है। होता क्या है कि आइदर केरियस टूथ हो, केरियस टीथ, डेंटल केरीज लगा हो, या इन्फेक्टेड टीथ हो, इन्फेक्टेड टीथ हो, ठीक है, या फ्रैक्चर्ड टीथ हो, फ्रैक्चर्ड टीथ हो, ठीक है, तो इस कंडीशन में भी ये हो सकता है, ठीक है, या इम्प्रॉपर रेस्टोरेशन है, तो इन सब की वजह से होगा क्या, it will lead to the necrosis of the tooth and finally leading to the cyst formation. Basic basic बात यही है। अभी मैं पूरा पैथोजेनेसिस इन डिटेल आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले होता क्या है, होता यह है कि इस Cyst के केस में सबसे पहले ये दांत था, ठीक, ये दांत था इस Cyst में। अब हुआ क्या, जब ये Cyst आया इसने क्या किया, अफेक्ट किया किसको, दांतों को। अब ये दांतों को अफेक्ट करके मान के चलिए इसने क्या किया, इन दांतों को अफेक्ट कर दिया, यहाँ पे कीड़ा लग गया। अब ये कीड़ा क्या करेगा, अंदर में आपको पता है कि दांत के अंदर तो पल्प होगा, हाँ या ना, तो इन पल्प तक ये कीड़ा पहुंच जाएगा, ठीक। अब ये कीड़ा क्या हुआ है, यहां तक पहुंचा, पल्प को नेक्रोस किया। अब पल्प को इन्वॉल्व करते हुए ये क्या किया है, इन सारे पल्प को डैमेज कर दिया। अब पल्प को जब ये डैमेज कर दिया तो ये क्या किया, एंड पे पहुंचा, एंड तक पल्प होगा, सबको डैमेज करके, और उसके बाद ये क्या किया, इस एरिया में एक फ्लूइड फिल्ड कैविटी बनाना चालू कर दिया, आइदर ऑन वन साइड और आइदर ऑन दूसरी साइड, ठीक है, एपेक्स पे, और पेरियापाइकल एरिया में inflammation शुरू हो गया, ठीक है। तो पेरियापाइकल एरिया में क्या हुआ है, inflammation शुरू हो गया, और जो ये inflammation होगा इसकी वजह से क्या होगा, उस एरिया में epithelial cell rest of Malassez क्या होंगे, वो स्टिमुलेट हो जाएंगे, and that will cause a activation of epithelial cell rest of Malassez. चूंकि inflammation हुआ है, ये क्या करेगा, epithelial, epithelial cell rest of Malassez को एक्टिवेट करेगा, ठीक, inflammation की वजह से। अब जब ये एक्टिवेट हो गया है तो ये क्या करेगा, पेरियापाइकल ग्रैनुलोमा बनाएगा। सबसे पहले पेरियापाइकल ग्रैनुलोमा बना देगा। अब जब पेरियापाइकल ग्रैनुलोमा बन जाएगा तो अब एपिथेलियम नेक्रोस होगा। अब उस एरिया का एपिथेलियम क्या होगा, नेक्रोस होगा, अब जब उस एरिया का एपिथेलियम नेक्रोस होने लगेगा तो क्या करेगा ये, ये कॉज करेगा कि भाई उस एरिया में न्यूट्रिशन सप्लाई वगैरह कम हो जाएगा, क्योंकि लैक ऑफ ब्लड सप्लाई होगा, lack of blood supply, nutrition supply, ठीक। अब जब न्यूट्रिशन सप्लाई कम हो जाएगा तो इसकी वजह से क्या होगा, एक सिस्टिक कैविटी का फॉर्मेशन शुरू हो जाएगा, ठीक। और ये सिस्टिक कैविटी के बाहर से चूंकि एपिथेलियम है तो ये ल्यूमेन बनेगा, इसके अंदर फ्लूइड भरेगा और इसके बाहर से ये एपिथेलियम रहेगा, ठीक है। ये एपिथेलियम इसको लाइन करेगा। डन। तो एपिथेलियम में अब क्या होगा कि एक डिफेंस मैकेनिज्म काम करेगा और ये जो डिफेंस मैकेनिज्म है पल्प को नेक्रोस करते हुए पेरियापाइकल एरिया में ग्रैनुलोमा बनाते हुए ये पूरे एरिया में एक डिफेंसिव सेल्स एक्टिवेट हो जाएंगे। जब ये डिफेंसिव सेल्स एक्टिवेट हो जाएंगे तो आगे चल करके क्या करेगा, लिम्फोसाइट्स, मैक्रोफेज ये सब आना उस एरिया में चालू कर देगा, ठीक है। तो अब तीन फेज शुरू होगा इसका, ठीक है, क्योंकि प्लूरिपोटेंट सेल्स होते हैं ये। तो अब ये क्या करेगा, एपिथेलियल सेल रेस्ट प्रोलिफरेट करेगा और ये क्या करेगा, कंटिन्यूअस ग्रोथ करेगा, इनर सेल डिप्राइव हो जाएगा न्यूट्रिशन से और it will give rise to the radicular cyst. अब क्या होगा कि भाई इसका तीन फेज होगा, जो पैथोजेनेसिस है इसका तीन फेज होगा। डन। चलिए डिस्कस करते हैं तीनों फेज को। तो इसका जो पैथोजेनेसिस है, इसके पैथोजेनेसिस के तीन फेजेज होंगे। ये तीनों फेज क्या-क्या होता है? सबसे पहला होता है that is the phase of initiation, दूसरा होता है that is the phase of formation, phase of formation किसका, ग्रैनुलोमा का। एंड थर्ड फेज होता है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, phase of cyst enlargement, phase of cyst enlargement. तो पैथोजेनेसिस में ये तीनों फेज आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना है। डन, ठीक है। चलिए तो तीनों फेज के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहला हो गया that is the phase of initiation. जब ये दांत था, इसने कीड़ा लगाया, इस एरिया में ये कीड़ा लग गया, इसने क्या किया, अब नेक्रोसिस शुरू कर दिया है। ये नेक्रोसिस शुरू करके अब क्या हुआ है, इम्प्रॉपर टॉक्सिन्स वगैरह रिलीज करना चालू कर दिया है। अब इस एरिया में नेक्रोसिस शुरू हो चुका है। अब यही था फेज ऑफ इनिशिएशन। मतलब फेज ऑफ इनिशिएशन कहने का मतलब ये होता है कि जो केरीज है, केरीज है, caries will release toxins, release toxins leading to necrosis, leading to necrosis. ठीक, अब जो दूसरा फेज इसका आएगा, अब दूसरे फेज में क्या होगा थोड़ा पढ़ते हैं उसके बारे में भी। तो इसका जो दूसरा फेज है that is the phase of granuloma formation, जिसको कि फेज ऑफ फॉर्मेशन के भी नाम से जानते हैं। ठीक है, तो फेज ऑफ ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन में क्या होगा कि भाई उस एरिया में एक छोटा सा मैक्रोफेज रिच ग्रेनुलोमा का फॉर्मेशन होगा। मतलब ये दांत था, तो यहाँ तक तो ये खत्म हो चुका है। अब इस एरिया में एक छोटा सा ग्रेनुलोमा बनेगा। देखिए मेरे पेन को, एक इस छोटा सा ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन हो जाएगा। मतलब कि जो डिफेंसिव सेल्स हैं वो एक्टिव हो जाएंगे। मतलब मेरा कहने का ये है कि इस एरिया में अब क्या होगा, epithelial, epithelial cells that is cell rest of Malassez plus defensive cells, defensive cell plus giant cell plus blood vessels, blood vessels at the apex आना चालू हो जाएगा। ठीक है, और ग्रेनुलोमा जो होता है इस एरिया में हाईली वेस्कुलराइज होगा, हाईली वेस्कुलराइज्ड ग्रेनुलोमा। ठीक है, इस एरिया में ग्रेनुलोमा हाईली वेस्कुलराइज हो जाएगा। ठीक है, अब क्या होगा, जब ग्रेनुलोमा हाईली वेस्कुलराइज हो जाएगा तो मैक्रोफेजेज, मैक्रोफेजेज, लिम्फोसाइट्स आने चालू हो जाएंगे, इन्फिल्ट्रेट करेंगे, इम्यूनोलॉजिकली एक्टिव जो कॉम्पिटेंट सेल्स होता है वो आना चालू होगा। क्योंकि एपिथेलियल सेल क्या करेगा कि भाई एपिथेलियल सेल अब एक्टिवेट हो चुका है ऑलरेडी, तो अब थर्ड स्टेज होगा that is the phase of, phase of cyst enlargement. अब जो थर्ड फेज होगा that will be the phase of cyst enlargement. अब इस फेज में क्या होगा? इस फेज में ये होगा कि जो Cyst का साइज है वो बड़ा होने लगेगा और इसके अंदर में फ्लूइड भरने लगेंगे। कैसे भाई होगा ये कि जो epithelial cell rest of Malassez हैं वो epithelial cell rest of Malassez activate हो जाएंगे, प्रोलिफरेट करेंगे, it will proliferate. और प्रोलिफरेट करके ये क्या करेंगे कि भाई जो इनर सेल मास है, इनर सेल मास है वो हो जाएगा डिवॉइड ऑफ न्यूट्रिशन। क्यों? क्योंकि अंदर में ब्लड सप्लाई नहीं है, डिवॉइड ऑफ न्यूट्रिशन होगा। इनर सेल मास को खाना नहीं मिलेगा और वो क्या करेगा, लिक्विफैक्शन नेक्रोसिस में जाएगा, लिक्विफैक्शन नेक्रोसिस में जाएगा। अब अंदर का सेल में लिक्विफैक्शन नेक्रोसिस शुरू हो गया है और बाहर से क्या करेगा कि भाई एपिथेलियम एड ऑन होगा, मतलब अंदर से डैमेज होना चालू हो रहा है और बाहर से एपिथेलियम एड ऑन होते चला जा रहा है। तो it will lead to, it will lead to formation of large cavity, ठीक है, giving rise to radicular cyst, radicular cyst. और इसी वजह से एक Radicular cyst का फॉर्मेशन होना चालू हो जाएगा। यस और नो? यहां पर क्या होगा कि आइलैंड्स ऑफ स्क्वेमस सेल होंगे, island of squamous cells present होंगे और ये डेवलप होंगे। It will develop from odontogenic rest of Malassez and giving rise to the endodontist referred cyst that is called as Bay cyst. मतलब एंडोडोंटिस्ट के द्वारा जिस Cyst को बोला जाता है that is the Bay cyst formation हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया? तो अब Radicular cyst का क्लिनिकल फीचर देख लेते हैं एक बार। तो चलिए क्लिनिकल फीचर भी Radicular cyst का देखते हैं। यार कलर चेंज नहीं हो रहा है इसमें, समझ में नहीं आ रहा है बेटा, कलर चेंज कैसे करें।
यस हो गया। तो क्लिनिकल फीचर अब Radicular cyst का पढ़ते हैं। क्लिनिकल फीचर में वही अपने पास age, sex and site. Age की बात करता हूं तो 30 to 50 years of age group वाले में, 30 से 50 इयर्स ऑफ एज ग्रुप में ये बहुत कॉमन है, ठीक है। सेक्स की बात करता हूं तो मेल और फीमेल में इक्वल अपॉर्चुनिटी होता है, दोनों को इक्वली अप्रॉक्स करता है। साइट की बात करूंगा तो रूट के end, root end of teeth, ठीक है, पेरी अपाइकल एरियाज में, पेरी अपाइकल एरियाज में ये बहुत कॉमनली ही अफेक्ट करता है। पेरी अपाइकल एरियाज में ये बहुत कॉमनली अपने टूथ को अफेक्ट करता है, ठीक है। यस और नो? ओके। क्या ये सारे टूथ को अकर कर सकता है? Yes, can occur, can occur in any tooth, it can take place in any tooth को अफेक्ट कर सकता है। मैंडिबुलर पोस्टीरियर को मोस्ट कॉमन साइट होता है, आइदर मैक्सिलरी एंटीरियर या मैंडिबुलर पोस्टीरियर एरियाज को बहुत कॉमन है, ठीक है। उसके बाद इसको हम स्टार्टिंग में क्या बोलते हैं कि भाई मेजोरिटी ऑफ पेशेंट एसिम्टोमेटिक रहते हैं, मेजोरिटी ऑफ पेशेंट एसिम्टोमेटिक होते हैं। इस Cyst की वजह से मेजोरिटी ऑफ पेशेंट में पेनलेस होता है, मतलब एसिम्टोमेटिक कहने का मतलब है मेरा दैट इज द पेनलेस होना। तो मेजोरिटी ऑफ द पेशेंट जो होते हैं वो एसिम्टोमेटिक होते हैं। डन। इसके अलावा less sensitive to percussion, less sensitive to percussion, ठीक है। उसके अलावा बोन को डिस्ट्रक्शन रेयरली ही कॉज करता है, इट रेयरली और लेस कॉजेज बोन डिस्ट्रक्शन, रेयरली या लेस कॉजेज बोन डिस्ट्रक्शन, ठीक है। और ये कॉर्टिकल पैलेट एक्सपेंशन भी बहुत कम करता है, कॉर्टिकल पैलेट एक्सपेंशन भी लेस या रेयरली ही कॉज करता है, ठीक है। इसके अलावा ये रिप्रेजेंट करता है क्रोनिक इन्फ्लामेटरी प्रोसेस, जो कि बहुत लंबे समय से देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा ही क्रोनिक टाइम से inflammation है। तो chronic inflammation, chronic inflammation seen, chronic inflammation इस Cyst के केस में प्रेजेंट रहता है।
ठीक है। लॉन्ग स्टैंडिंग के केस में एक्यूट एग्जर्वेशन होगा और जिसकी वजह से रैपिडली पेरियापाइकल एरियाज में क्या होगा, एक सेलुलाइटिस भी फॉर्मेशन होगा, ड्रेनिंग फिस्टुला बनने जाएगा। In long course of time एक draining, draining fistula can form, can form, draining fistula भी बन सकता है, ठीक है। बहुत अगर लंबे समय तक आपने इसको छोड़ दिया तो, क्योंकि कोई एक जनरलाइज कोई, अ, रूट रिजॉर्प्शन नहीं होता, no root resorption, no root resorption and no bone loss, no bone loss. तो हमने क्या क्या पढ़ा, हमने ये पढ़ा कि मेजोरिटी ऑफ जो पेशेंट होते हैं thirty to forty, fifty years of life में होते हैं, male to female ratio same होता है। साइट की बात करूँ रूट एंड एरिया में एसिम्टोमेटिक होता है, पेनलेस होता है, क्रोनिक होता है, रूट रिजॉर्प्शन नहीं होता है, बोन लॉस नहीं होता है। क्रोनिक टाइम में, बहुत लंबे टाइम में अगर मैं इसको छोड़ दूँ तो इसमें क्या हो सकता है कि ड्रेनिंग फिस्टुला सेलुलाइटिस बनने का चांस रहता है। तो सिक्सटी परसेंट जो Cyst होता है, sixty percent of all cyst is radicular cyst RC, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद अब आपको कैसे पता चलेगा कि भाई ये Cyst, चूंकि अब पेन भी नहीं हो रहा है तो पेशेंट आपको कैसे बताएगा, तो आप क्या करेंगे, इस पेशेंट का रेडियोग्राफ चेक करेंगे जब, तो आपको देखने को मिलेगा रेडियोग्राफिक फीचर के अंदर में बहुत सारा चेंजेस। सबसे पहला जो चेंज होगा that will be radiolucency, radiolucency in the periapical areas. Periapical areas में रेडियोलूसेंसी देखने को मिलेगा, मतलब ये अगर आपने आरवीजी लिया है तो ये जो पेरीएपेक्स है यहाँ पर आपको एक रेडियोलूसेंट एरिया देखने को मिलेगा, ठीक है। और it will be well circumscribed, well circumscribed, ठीक है, वेल सर्कमस्क्राइब्ड होगा, डिलीनिएटेड बाउंड्री होगा, वेल डिलीनिएटेड बाउंड्रीज होंगे इसमें, ठीक। उसके बाद मोर देन टू सेंटीमीटर डायमीटर होगा, ठीक है। It will be unilocular, it will not be multilocular, it will be unilocular, एक ही लोक्यूल देखने को मिलेगा, ठीक है। और रेडियोपेक रिम देखने को मिलेगा, यूनिलोक्यूलर रेडियोपेक रिम, रेडियोपेक रिम मतलब कि भाई ये अगर दांत है तो इसके आसपास में जो ये एरिया होगा ये एक बाउंड्री से बाउंडेड होगा, रेडियोपेक रिम होगा, ठीक है, डन। तो आपके पास क्या क्या होगा, periapical unilocular radiopaque rim, well delineated boundary, more than दो सेंटीमीटर इन डायमीटर। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, more than two centimetre in diameter, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको इसको ग्रेनुलोमा से अलग करना होगा तो आप इसी के बेसिस पे करेंगे, क्योंकि ग्रेनुलोमा का साइज जो होता है वो थोड़ा छोटा होता है, ठीक है। अब आ जाइए हिस्टोलॉजिकल फीचर्स पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए हिस्टोलॉजिकल फीचर में क्या देखने को मिलेगा आपको कि एक हिस्टोलॉजिकल डायग्राम बना दूं क्या मैं, चलिए एक रफ हिस्टोलॉजिकल डायग्राम मैं आपको बना करके दिखा रहा हूँ कि क्या होता है एक्चुअल में कहानी। तो हिस्टोलॉजिकल डायग्राम जब आप देखेंगे ना तो इसमें क्या देखने को मिलेगा, आर्केडिंग पैटर्न। सॉरी बेटा नहीं बन पाएगा डायग्राम, I think so, okay चलिए छोड़िए। इसमें एक आर्केडिंग पैटर्न देखने को मिलेगा, आर्केडिंग पैटर्न इसके एपिथेलियम में, मैंने बोला था ना एपिथेलियम इंपॉर्टेंट है। इसका जो एपिथेलियम होता है that is the stratified squamous epithelium होगा, और ये आर्केडिंग पैटर्न में होगा कुछ इस टाइप से, ठीक है, आर्केडिंग पैटर्न में होगा, मतलब इन द सेंस मेरा कहने का ये है, ठीक है, इस सेंस में आर्केडिंग पैटर्न में होगा, ठीक है। और ये नॉन कीरेटिनाइजिंग होगा, कीरेटिन नहीं होगा इसमें, नॉन कीरेटिनाइजिंग होगा, नॉन कीरेटिनाइजिंग होगा, ठीक है। Mature collagen connective tissue wall होगा, मैच्योर कोलेजन कनेक्टिव टिश्यू का वॉल होगा। देन आपके पास क्या आएगा कि भाई फाइब्रोब्लास्ट बहुत एबंडेंट अमाउंट में होंगे, ठीक है, फाइब्रोब्लास्ट सेल एबंडेंट होगा, ठीक है। उसके बाद कनेक्टिव टिश्यू में इन्फिल्ट्रेशन ऑफ इंफ्लामेटरी कंपोनेंट, चूंकि inflammation हुआ है तो इंफ्लामेटरी कंपोनेंट होगा कनेक्टिव टिश्यू के अंदर में, ठीक है। इसके बाद आपको lots of macrophage and lymphocytes देखने को मिलेंगे। तो हिस्टोलॉजी में आर्केडिंग पैटर्न का epithelium, collagenous connective tissue wall, fibroblast, connective tissue lots of amount में देखने को मिलेगा। और उसके बाद इसके अंदर में प्लाज्मा बहुत ज़्यादा अमाउंट में देखने को मिलेगा, ठीक है, प्लाज्मा का अमाउंट बहुत होगा, प्लाज्मा एबंडेंट होगा, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और प्लाज्मा के सेल्स जो होंगे वो क्या होंगे, एक सर्कुलर फॉर्म में होंगे। प्लाज्मा के जो सेल्स होंगे वो क्या होंगे, एक सर्कुलर फॉर्म में होंगे और वो रिप्रेजेंट करेंगे किसको, कार्ट व्हील स्ट्रक्चर को। ठीक है, प्लाज्मा के सेल एबंडेंट होंगे and it will represent cart wheel structure. ठीक है, न्यूक्लियर क्रोमेटिन फॉर्मेशन होगा, कोलेस्ट्रॉल के क्रिस्टल्स देखने को मिलेंगे। इस केस में आपको लॉट्स ऑफ कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल देखने को मिलेगा, लॉट्स ऑफ कोलेस्ट्रॉल के क्रिस्टल देखने को मिलेंगे। And cyst can be lined by respiratory epithelium in maxillary sinus. Respiratory epithelium होगा अगर मैक्सिलरी साइनस में हुआ है तो, ठीक है, तो रेस्पिरेटरी एपिथेलियम लाइनिंग रहेगा। ठीक है, respiratory epithelium in the maxillary sinus. तो ये सारे चीज देखने को मिलेंगे। तो जब हम इसका स्टेनिंग करेंगे या एस्पिरेट देखेंगे तो उसमें क्या देखने को मिलेगा, कोलेस्ट्रॉल के क्रिस्टल्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं अभी भी कह रहा हूँ आपसे, कोलेस्ट्रॉल के क्रिस्टल्स का दिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और ये जो क्लेफ्ट लाइक अगर एम्प्टी स्पेस दिखेगा that will be called cholesterol cleft. ठीक है, दैट इज कोलेस्ट्रॉल क्लेफ्ट का फॉर्मेशन, लीफ लाइक एक स्ट्रक्चर बनेगा इस टाइप से और ये आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा इसमें रुस्तम बॉडी देखने को मिलेगा। ठीक है, रुस्तम बॉडी भी देखने को मिलेगा, that is the radicular cyst का एक फीचर होता है। ठीक है, इओसिनोफिलिक बॉडी होती है तो वो देखने को मिलेगा टीनी एरिया में। तो ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट जो फीचर्स थे वो आपको देखने को मिलेगा। रसल्स बॉडी देखने को मिलेगा क्योंकि प्लाज्मा सेल्स का ही सिक्रीशन है तो वो भी देखने को मिलेगा। अब आ, ये जो कंडीशन है ये कैसा होता है, हेयर पिन शेप का देखने को मिलता है। हाईलाइन बॉडी, एक हाईलाइन बॉडी, हाईलाइन बॉडी भी इसमें प्रेजेंट होता है, जो घोड़े का नाल होता है ना, इस टाइप का। ठीक है, तो ये हेयर लेडी इसका नाम होता है, that is the lady hair pin, hair pin shape structure देखने को मिलेगा, क्योंकि लिमिटेड केराटिन, बहुत लिमिटेड अमाउंट में केराटिन प्रेजेंट होने की वजह से। अब आ जाते हैं दैट इज द treatment पे बात करते हैं। ठीक, treatment में क्या है, either extraction, extraction of infected tooth, या फिर क्यूरेटाज, उसके बाद एक्सट्रैक्ट करके फिर क्यूरेटाज, उसके बाद आरसीटी विथ एपिसेक्टमी, एपेक्स को काट के हटा करके एपीटोमी, या फिर सर्जिकल रिमूवल। तो ये एंडो या ओएस दोनों में आपका चल जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब डिफरेंशियल डायग्नोसिस क्या दोगे, पेशेंट अगर आ गया तो डिफरेंशियल डायग्नोसिस क्या दोगे? बहुत बार ये होता है कि अगर साइज ना पता चले तो ग्रैनुलोमा, ग्रैनुलोमा आप बोल सकते हैं। दूसरा various neoplasm, but most commonly अपन ग्रैनुलोमा ही दे देते हैं डिफरेंशियल डायग्नोसिस में। जब एफ एन ए सी होगा, फाइन नीडल एस्पिरेशन होगा, ठीक है, तो एफ एन ए सी जब करोगे तो इसमें क्या होगा, yellow fluid, yellow fluid with low protein देखने को मिलेगा। Yellow fluid with low protein आपको देखने को मिलेगा। ये पूरी जो कंडीशन होती है ये हमारी कहलाती क्या है, that is the radicular cyst की पूरी डिटेल्स। डन। अब Radicular cyst ट्रू Cyst भी हो सकता है या फिर बेसिस्ट भी होता है। अब इन्वेस्टिगेशन कैसे किया जाएगा, रेडियोग्राफ से। इसके अलावा आप मार्क बढ़ाने के लिए आप लिख सकते हो that is electric pulp testing भी आप कर सकते हो। Radicular cyst की भी टाइप्स होते हैं। अब टाइप्स ऑफ Radicular cyst ये आपको कोई नहीं पढ़ाएगा, मैं आपको ये डिटेल में बताता हूँ। टाइप्स ऑफ Radicular cyst, देखिए एक Radicular cyst अगर आपके दांत को फुल्ली एपेक्स को कंट्रोल करता है that will be central, ठीक। दूसरा हो जाएगा it will be called as central, ठीक। अगर इस दांत के किसी एक एरियाज में ही है तो that will be called lateral. या फिर ये अगर आपके दांत में एकदम छोटे से एरिया में यहाँ पे छोटा सा एक प्रेजेंट है that will be called as residual cyst. This is important. अगर Radicular cyst बच गया तो रीअकर होकर के it will cause a residual cyst. So this was all about the radicular cyst. I hope कि आपको वीडियो समझ में आया होगा। प्लीज अगर वीडियो समझ में आया है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए चैनल को। और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए आप हमें Telegram, Facebook, इंस्टा सब जगह देख सकते हैं। मैं सब जगह अवेलेबल हूँ आपके लिए। आपके हर डाउट्स को कंप्लीट करेंगे। आप नोट्स हमारे वीडियोज को देख देख करके ही बना सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप मुझे मेल कर सकते हैं। This notes will be the paid notes, ज़्यादा कॉस्टिंग नहीं है, ओनली फिफ्टी रुपीज़ पर नोट्स है, ठीक है। और forty nine rupees, sorry forty nine rupees पर नोट्स हैं। और फर्स्ट टेन स्टूडेंट्स को ये डिस्काउंटेड प्राइस में होगा, that will be twenty nine rupees पर नोट्स, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है बेटा कि आप मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, मेरा मेल आईडी भी मेरे चैनल के अबाउट में दिया हुआ है। इसके अलावा किसी भी तरीके के डेंटल प्रॉब्लम है, आपको neet से प्रॉब्लम है, आपको कोई भी जॉब अपडेट चाहिए तो सबके लिए हमारे पास प्लेलिस्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाकर के हमारे चैनल को डिटेल में एक बार ऑब्जर्व कीजिए हमारे चैनल से और हमारे चैनल से जुड़ जाइए। Thank you, that's all for today. अपने कॉलेज में शेयर कीजिए।